सब्सक्राइब कीजिए Techno Rohit यूट्यूब चैनल को और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो Samsung Galaxy A73 का FIRST LOOK यहाँ पर निकल के सामने आ चुका है और आप लोग देख ही सकते हैं देखने में ये स्मार्टफोन कैसा होने वाला है। तो मैंने कुछ दिन पहले आप लोगों को Samsung Galaxy A53 का भी FIRST LOOK दिखाया था, जो रेंडर्स यहाँ पर निकल के सामने आए थे। तो आप लोग ये दोनों स्मार्टफोन्स का जो रेंडर निकल के सामने आया है ये देख के आइडिया लग गया होगा कि इस बार आप लोगों को डिज़ाइन में ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। बस उसी डिज़ाइन जो आप लोगों को A52 और A72 में मिल रहा था उसको हल्का डिफाइन किया गया है, उसको और अच्छा बनाने की यहाँ पर कोशिश की गई है, ये आप लोग बोल सकते हैं। तो मुझे तो पर्सनली देखने में अच्छा ही लग रहा है, कुछ ख़राब यहाँ पर सैमसंग ने डिज़ाइन दिया नहीं है और जो फीचर्स है वो भी काफ़ी अच्छा होगा इस स्मार्टफोन में। बताया जा रहा है कि सैमसंग का ये ए सीरीज का पहला स्मार्टफोन होगा जिसमें आप लोगों को 108 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा और सैमसंग अपने A70 series के साथ करता ही है। जिस तरह से आप लोगों ने देखा था Samsung Galaxy A70s में आप लोगों को 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा का सेटअप मिला था, जो कि ए सीरीज में पहली बार सैमसंग ने दिया था। और अब आप लोगों को 108 मेगापिक्सल का कैमरा भी सैमसंग के A73 में मिलने वाला है। इस स्मार्टफोन का जो प्रोसेसर है उसमें एक शॉकिंग न्यूज़ निकल के सामने आया है, शॉकिंग लीक्स इसे आप लोग बोल सकते हैं, क्योंकि बताया जा रहा है कि जो Samsung Galaxy A73 आएगा यहाँ पर आप लोगों को क्वालकॉम का Snapdragon 750G, जी हाँ आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना, क्वालकॉम का Snapdragon 750G का SoC मिलने वाला है। अब ऐसा सैमसंग क्यों कर रहा है ये तो मैं आप लोगों को नहीं बोल सकता, क्योंकि Samsung Galaxy F sorry Samsung Galaxy M42 में आप लोगों को क्वालकॉम का Snapdragon 750G मिल रहा था, लेकिन यहाँ पर लग रहा था कि शायद आप लोगों को एक्सिनोस का 1280 देखने को मिलेगा, जो कि सैमसंग नया लॉन्च करने वाला है अपने AMD के GPU के साथ, जो कि A53 में देगा। लेकिन बताया जा रहा है कि A73 में आप लोगों को क्वालकॉम का Snapdragon 750G SoC मिलने वाला है। तो ये मैं बोलूँगा कि कहीं ना कहीं डाउनग्रेड है, क्योंकि A52s में ही तो हमें क्वालकॉम का Snapdragon 778G का पावरफुल SoC मिलता है, तो उससे तो ये डाउनग्रेड ही इसे आप लोग बोल सकते हैं। लेकिन 750G भी कोई ख़राब प्रोसेसर है नहीं, डेली टू डे यूजर्स में गेमिंग के लिए भी ठीक है। लेकिन अगर आप लोग कोई सक्सेसर लॉन्च करें तो उसमें थोड़ा यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। अगर A72 से कंपेयर करते हैं तो डेफिनेटली अपग्रेड है, क्योंकि A72 में आप लोगों को क्वालकॉम का Snapdragon 720G मिल रहा था, लेकिन A52s में हमें ऑलरेडी इससे अच्छा चिपसेट मिल जाता है। अब मैं ये कि ये भी बोलूँगा कि सिर्फ प्रोसेसर कुछ नहीं होता है, बाकी फीचर्स भी आप लोगों को देखना चाहिए। लेकिन हाँ, प्रोसेसर भी एक मेन मेन पार्ट होता है एक स्मार्टफोन का, क्योंकि प्रोसेसर ही सब चीज़ हैंडल करेगा। तो यहाँ मुझे थोड़ा सा डाउनग्रेड लग रहा है, थोड़ा सा मैं मतलब निराश हूँ कि सैमसंग एटलीस्ट ये ना करे। उम्मीद करते कि एक्जिनोस का 1280 ही दे, जो मेरे ख्याल से ज़्यादा यहाँ पर बेहतर होगा। आप लोगों का क्या ओपिनियन है, आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। आप लोगों का जो भी क्वेश्चन है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर भी आप लोग मुझसे हर एक क्वेश्चन पूछिएगा, मैं आप लोगों को आंसर करूँगा ही। तो और आप लोग क्या लेंगे इस स्मार्टफोन को, आप लोग क्या वेट कीजिएगा, आप लोगों को डिज़ाइन कैसा लगा, सभी कुछ आप लोग मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल में पहली बार आए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.